Hello students, myself Asha ma'am, your English teacher. और बच्चों, आज मैं आपको आपकी बुक हनीकॉम्ब का third chapter Gopal and the Hilsa fish इसके क्वेश्चन आंसर्स एक्सप्लेन कर रही हूँ। So listen carefully. Our first question is, why did the king no more talk about the hilsa fish? कि वो जो राजा था वो हिल्सा फिश के बारे में बात करना क्यों नहीं चाहता था? Why did the king no more talk about the hilsa fish? ठीक है, वो राजा था, हिल्सा मछली के बारे में बात करना क्यों नहीं चाहता था? तो हमारा आंसर होगा, the king wanted no more talk about the hilsa fish because he was fed up to listen everyone talking about it it. कि जो राजा था वो हिल्सा मछली के बारे में और ज़्यादा बात नहीं करना चाहता था क्योंकि he was fed up, वो तंग आ चुका था, टू लिसन ये सुनकर कि एवरीवन टॉकिंग अबाउट it, कि हर कोई उसकी ही बात कर रहा था। मतलब क्या था कि शहर में सभी लोग हिल्सा मछली के बारे में ही बात करते थे, कोई और बात नहीं करते थे। तो इस कारण जो राजा था वो इस बात से तंग आ चुका था। सेकंड क्वेश्चन देखिए, What did the king ask Gopal to do to prove that he was clever? तो जो राजा है वो गोपाल से ये साबित करने के लिए कि वो क्लेवर है, तो वो कौन सा काम कहता है? What did the king ask Gopal to do? कि राजा ने गोपाल को कौन सा काम करने को कहा? To prove that he was clever, ये साबित करने के लिए कि वो क्लेवर है। तो हमारा आंसर होगा, the king asked Gopal to buy a huge hilsa fish and bring it to the palace. तो राजा ने गोपाल से कहा कि वो एक बड़ी सी हिल्सा मछली खरीद के लाए और कहाँ लाए उसको? Bring it to the palace. Palace क्या होता है? महल। और वो राजा के महल में लेके आए। No one should ask him a word about it, और कोई भी उसके बारे में एक शब्द ना पूछे। मतलब क्या था कि हर कोई हिल्सा की बात बात करता था। तो राजा ने गोपाल से ये शर्त रखी कि वो हिल्सा मछली को खरीद के लाए और रास्ते में उससे कोई भी इसके बारे में एक शब्द भी ना पूछे। तो ये शर्त रखी थी राजा ने ये दिखाने के लिए कि भाई गोपाल क्लेवर है, तो वो कैसे साबित करेगा इस बात को। तो थर्ड क्वेश्चन देखिए, What three things did Gopal do before he went to buy his hilsa fish? तो अब हिल्सा मछली खरीदने जाने से पहले गोपाल ने कौन से तीन काम किए? मतलब जब गोपाल हिल्सा मछली खरीदने जा रहा था तो उससे पहले गोपाल ने कौन कौन से तीन काम किए? तो देखिए हमारा answer, he half shaven his face, मतलब उस एक तो उसने अपने चेहरे की आधी दाढ़ी बनाई, मतलब हाफ शेवन क्या है कि आधी दाढ़ी बनाई आधी रख ली ऐसे के ऐसे। He smeared himself with ash, और अपने ऊपर क्या लगा ली, राख। ऐश क्या होती है, राख। राख से अपने आप को, अ, स्मियर्ड मतलब मल लिया। ही पुट ऑन रैग्स, और रैग्स होता है फटे पुराने चिथड़े। उसने फटे पुराने चिथड़े पहन लिए, मतलब बिल्कुल गरीबों जैसा, भिखारियों जैसा उसने हाल बना लिया, चेहरे पागलों के जैसा। चेहरे पर आधी दाढ़ी बनाई, अपने आप को राख से मल लिया और उसने फटे पुराने चिथड़े पहन लिए। मतलब वो बहुत ही ह्यूमरस लग रहा था, बहुत ही अजीब लग रहा था। फोर्थ क्वेश्चन देखिए, how did Gopal get inside the palace to see the king after he had bought the fish. तो how did Gopal get inside the palace, मतलब गोपाल महल के अंदर कैसे गया, टू सी द किंग, राजा से मिलने के लिए, after he had bought the fish, जब उसने मछली खरीद ली, क्योंकि उसने ऐसी हालत बना रखी थी ना, अब उसको जो कर्टियर्स थे मतलब जो दरबारी थे वो अंदर नहीं जाने देते, तो उसने क्या किया। तो हमारा आंसर होगा when the guards stopped Gopal to go inside the palace, कि जब गार्ड्स ने, दरबारियों ने गोपाल को रोक दिया महल के अंदर जाने से, ही began to dance and sing loudly, तो उसने क्या किया, उसने नाचना और जोर जोर से गाना शुरू कर दिया। Hearing this the king ordered the guards to bring Gopal before him, और ये सब सुन के राजा ने अपने गार्ड्स को ऑर्डर दिया कि वो उसको अंदर लेके आए। कहने का मतलब गोपाल ने अपना भेष बदल रखा था। जब वो मछली खरीद के महल के बाहर पहुंचा तो दरबारियों ने उसको मना कर दिया। फिर उसने जोर जोर से चीखना चिल्लाना नाचना गाना शुरू कर दिया। तो राजा को जब पता चला तो उसने कहा भाई ये बाहर कौन है, इसको अंदर लेके आओ। तो इस तरह से जो गोपाल है वो महल के अंदर गया। अब लास्ट क्वेश्चन देखिए हमारा, explain why no one seemed to be interested in talking about the Hilsa fish which Gopal had bought. तो आपको ये बताना है कि जो गोपाल ने हिल्सा मछली खरीदी थी तो किसी ने भी उसके बारे में बात क्यों नहीं की। मतलब क्या था, देखो शहर में पहले तो सब लोग हिल्सा मछली के बारे में बात कर रहे थे कि जिसको देखो वही उसकी बात कर रहा था, लेकिन जिस दिन गोपाल मछली खरीद के लाया ना तो उस दिन किसी ने भी उससे, उससे मतलब मछली के बारे में बात नहीं की, तो क्यों? तो हमारा आंसर होगा गोपाल वॉज हाफ शेवन, कि पहली बात तो गोपाल ने आधी दा-, दाढ़ी बना रखी थी। He had smeared ash on himself, दूसरा उसने अपने ऊपर राख लगा रखी थी। He was wearing rags, फिर तीसरा उसने फटे पुराने चिथड़े पहन रखे थे। So everyone was interested in his ridiculous dress but not in hilsa fish. तो इस कारण सभी उसके कपड़ों की तरफ देख रहे थे, मतलब उनको सबको अजीब लग रहा था, तो सब लोग उसकी तरफ देख रहे थे और हिल्सा की तरफ किसी का ध्यान भी नहीं गया। जो भी रास्ते में मिले तो वो केवल उसी के बारे में बात कर रहे थे कि कैसा अजीब आदमी है, और इस कारण से किसी ने भी हिल्सा के बारे में उससे बात नहीं की।
तो बच्चों I hope आपको ये लेसन क्लियर हो गया होगा। अगर आपने इसे क्वेश्चन आंसर्स अपनी फेयर नोटबुक में ना किए हों तो कर लेना। Okay, thank you.